Hello guys, welcome to our channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दिल्ली पुलिस ड्राइवर की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको भर्ती होने पर ट्रेनिंग के दौरान कितनी सैलरी मिलेगी, कौन-कौन से वो भत्ते हैं जो हमें ट्रेनिंग के दौरान नहीं मिलते हैं और ट्रेनिंग करने के बाद सभी भत्ते जुड़कर हमारी सैलरी कितनी हो जाती है, कौन-कौन से भत्ते मिलेंगे, उनकी पूरी डिटेल आपको प्रूफ के साथ दूंगा। यानी कि हम इस वीडियो में दिल्ली पुलिस ड्राइवर की पे स्लिप देखेंगे। आपकी प्रैक्टिस के लिए Delhi police driver practice paper के पंद्रह प्रैक्टिस पेपर सेट और लास्ट ईयर आए हुए सभी पेपर की वीडियो भी अपलोड की हुई है, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप सभी वीडियो देख सकते हैं। इस तरह की और वीडियो अपलोड होती रहेंगी और वो सभी वीडियो आपको सबसे पहले मिले, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लें। अब देखते हैं हमारी पे स्लिप। अभी हमारे सामने है दिल्ली पुलिस की पे स्लिप, ठीक है। हम इसको देखेंगे, दिल्ली पुलिस की हमारी पे स्लिप है और ये जो है सिक्योरिटी यूनिट की पे स्लिप है। सिक्योरिटी यूनिट के क्या मतलब है, हम इस पे स्लिप में जो जो दी गई है हम सबको डिटेल से जानेंगे कि किसका क्या मतलब होता है, ठीक है। और बेसिक पे भी और आगे जो जो भत्ते हमारे उस चीज़ में हम पूरी डिटेल से जानेंगे। सिक्योरिटी यूनिट क्या होता है, सिक्योरिटी यूनिट जैसे दिल्ली पुलिस के कुछ पार्ट हैं, जैसे हमारा ट्रैफिक हो गया, ठीक है, ट्रैफिक हो गया, उसके बाद हमारा पीसीआर हो गया और हमारा डिस्ट्रिक्ट हो गया, ठीक है, या फिर हमारा बटालियंस हो गई, ठीक है। तो ये सब यूनिट होती है हमारी। तो यूनिट के हिसाब से जो है दिया होता है यहाँ पे, यूनिट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सैलरी सबकी सेम होती है अगर आपका बैच सेम है तो, ठीक है। अब हम बात करेंगे आगे कि ये क्या है, नेम, नेम ठीक है, हमने हाइड कर दिया है। उससे पहले बताना चाहूँगा कि ये जो पे स्लिप है ये जून दो हज़ार बाईस की पे स्लिप है, यानी कि लेटेस्ट पे स्लिप हमारी। अब देखते हैं ये क्या दिया गया है आपको, पी I S number. इस पी I S number का मीन्स क्या होता है, ठीक है। पी I S number में एक राज छुपा होता है, इसमें आपको शो हो रहा होगा टू एट वन फोर आपको शो हो रहा होगा, ठीक है। इसमें बताना चाहूँगा कि टू एट का मीन्स क्या होता है। टू एट का मीन्स होता है कि आप कांस्टेबल भर्ती हैं, ठीक है, आप कांस्टेबल भर्ती हैं। और वन फोर, इस वन फोर का मीन्स क्या होता है कि आपका जो बैच है, ठीक है ना, आपका जो बैच है वो कौन सा बैच है, यानी कि आप चौदह के बैच के भर्ती हैं। अगर जैसे आपकी जो ज्वाइनिंग होगी, अब जो नए आप तैयारी कर रहे हैं, आपकी ज्वाइनिंग होगी तो यहाँ पे होगा आपका ट्वेंटी एट और ट्वेंटी थ्री, ठीक है ना। जैसे टू एट वन फोर है या टू एट टू थ्री होगा, क्योंकि आप दो हज़ार तेईस में आप ज्वाइन करेंगे इसीलिए। और ये ट्वेंटी एट सिर्फ कांस्टेबल का होता है, अगर आप हेड कांस्टेबल कर भर्ती होंगे तो यहाँ पे होगा आपका ट्वेंटी नाइन। अब चाहे आप सब इंस्पेक्टर चले जाएंगे प्रमोट होके तो भी आपका ये पी I S number same रहेगा। उसके बाद था ये हमारा बेल्ट नंबर जो हमने हाइड कर दिया है, ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है जो हमें शो करना ठीक नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन क्या है, ये हमारा कांस्टेबल है, कांस्टेबल क्यों है हमने पहले देख लिया था, अट्ठाईस का मतलब कांस्टेबल होता है, ठीक है। और डी आर यू मतलब ये ड्राइवर की हमारी पे स्लिप है। अब बात करते हैं पे लेवल की, ठीक है, क्या पे लेवल होगा, पे लेवल होगा हमारा थ्री, ठीक है, थ्री लेवल में क्या होता है, इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ तक होता है। अब इसमें हमारी कितनी सैलरी पड़ेगी, इसके बीच में पड़ेगी तो कितनी सैलरी भत्ते वत्ते सब मिलाकर वो हम डिटेल से जानेंगे। ठीक है, उसके बाद हमारा क्या दिया होता है, bank account number. Bank account कौन से बैंक का होता है, ये हमारा बैंक नेम इसमें है नहीं, ये हमारा होता है एक्सिस बैंक का। ठीक है, एक्सिस बैंक का हमारा बैंक अकाउंट होता है। आपको खुद से खुलवाने की ज़रूरत नहीं होगी, ये आप जब आप ट्रेनिंग के दौरान रहेंगे तो खुद से एक्सिस बैंक वाले आएंगे और आपका जो है, अ, free of cost bank account खोलेगा। ठीक है, उसके बाद है हमारा डेट ऑफ बर्थ। ठीक है, ये भी हमने हाइड कर दिया। पर्सनल इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी पर्पज़ के हिसाब से हमने इसको हाइड कर दिया है। ये हमारा, अ, जो पैन नंबर होता है ये भी हमने हाइड कर दिया है। ठीक है, ये हमारा आधार नंबर है और ये फादर नेम वगैरह होते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे, यहाँ तक हमारी हो चुकी है, अब हम बात करेंगे अमाउंट के बारे में। यहाँ पर दिया हुआ है बेसिक पे। ठीक है, बेसिक पे हमारा कितना है, सत्ताईस हज़ार छः सौ रुपये। ये कौन से बैच की है, दो हज़ार चौदह के बैच का जो बेसिक पे है उसके बारे में बताया गया है। लेकिन अगर आप जो है दो हज़ार तेईस के रहेंगे तो ये करीब आपका बेसिक पे करीब करीब रहेगा पच्चीस हज़ार के आसपास। ठीक है ना, पच्चीस हज़ार के आसपास आपका बेसिक पे रहेगा। अब ये है डीए। ठीक है, डीए क्या है, डीए जो है साल में दो बार हमारा बढ़ता है डीए। ठीक है, डीए बढ़ता है तो ही हमारी सैलरी बढ़ती है। जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट हमें देती है, अ, जुलाई में और जनवरी में तीन परसेंट, दो परसेंट, जो भी देगी चार परसेंट, पाँच परसेंट, वो आपका डीए बढ़ेगा। ठीक है, डीए के अनुसार, अ, बेसिक पे जितना परसेंट हमारा डीए होगा उस हिसाब से बेसिक पे का आपका परसेंट लग जाएगा और आपका डीए हो जाएगा पचास परसेंट डीए। ठीक है ना, पचास परसेंट डीए जब हो जाएगा तो हमारा बेसिक पे मर्ज हो जाएगा और फिर से हमारा डीए स्टार्ट हो जाएगा। अब बात करते हैं हाउस रेंट अलाउंस की। ठीक है ना, हाउस रेंट अलाउंस जो है ये है इंपॉर्टेंट, सात हज़ार चार सौ बावन रुपये जो है। ठीक है, सात हज़ार चार सौ बावन रुपये ये हाउस रेंट जो हमें ट्रेनिंग के दौरान, जब आप ट्रेनिंग करेंगे तो हमें हाउस रेंट नहीं मिलेगा। ठीक है, उस दौरान नहीं मिलेगा, मिलेगा उस दौरान का भी मिलेगा, लेकिन मिलेगा कब, जब हमारी ट्रेनिंग जो है पास आउट हो जाएगी, उसके बाद जो है हमें ये मिलेगा एच आर ए। ठीक है, कितना है, सात हज़ार चार सौ बावन रुपये। और उसके बाद कैसे मिलेगा, जैसे आप अगर मार्च में ज्वाइन करते हैं तो मार्च हमारा तीसरा महीना, अगर दिसंबर में आप पासिंग आउट करेंगे उसके बाद, उसके बाद आपको एक एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। ठीक है, एप्लीकेशन जो लगाएंगे उसमें आपको देना पड़ेगा कि मैं, अ, इस जगह पर मैं यहाँ रेंट पर रह रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद आपको पूरे नौ महीने का ट्रेनिंग के दौरान का भी आपको इकट्ठा पैसा, यानी कि अगर आपको दस महीने हो जाते हैं तो करीब, अ, पचहत्तर हज़ार रुपये आपको ये है आपको मिल जाएगा। ठीक है, आपको एरियर के रूप में मिल जाएगा। अब बात करते हैं ट्रांसपोर्ट अलाउंस की। एच आर ए आप समझ गए होंगे कि एच आर ए ट्रेनिंग के दौरान सैलरी में जुड़कर नहीं आएगा, लेकिन बाद में हमें इकट्ठा मिल जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि सैलरी कब मिलेगी।
तो मान सकते हैं कि चौहत्तर हज़ार सॉरी सात हज़ार चार सौ बावन रुपये भी हमें पूरा मिलेगा। अब बात करते हैं ट्रांसपोर्ट अलाउंस की। ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो है चार हज़ार आठ सौ चौबीस रुपये हमारा है, ठीक है। सबका सेम होता है, ये H R A transport allowance ये सेम होता है। अब बात करते हैं साइकिल अलाउंस की, एक सौ अस्सी रुपये, ये भी सेम है, इनमें कोई चेंजमेंट नहीं होता है। राशन मनी की, अब आया हमारा राशन मनी। राशन मनी जो है अड़तीस सौ सैंतीस रुपये है, ये भी सभी का सेम होता है, अड़तीस सैंतीस रुपये। इसमें भी गवर्नमेंट जो है साल के बाद या डेढ़ साल के बाद जो उनको सही लगता है उस हिसाब से इसमें जैसे अभी एक सौ सत्तर रुपये करीब पर डे का चल रहा है राशन मनी, एक या दो रुपये उसमें बढ़ाती रहती है। अगर हम टोटल इनको जोड़ते हैं तो हमारी हो गई तिरपन हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये सैलरी, यानी five three two double seven. लेकिन ये हमें इन हैंड नहीं मिलेगा, इन हैंड हमें कैश मतलब अकाउंट में कितना मिलेगा वो हमें देखना है। ये तो हमारी टोटल हमारी जो है सैलरी हो गई, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि ये डिडक्शन होगा, ठीक है, ये डिडक्शन है, तो ये डिडक्शन में क्या क्या होगा हमारा वो देखते हैं। एन पी एस कंट्रीब्यूशन, ठीक है ना, एन पी एस कंट्रीब्यूशन कितना होगा, छत्तीस सौ अठानवे रुपये आपका हो रहा है। आपकी अगर सैलरी इसमें हज़ार रुपये कम होगी तो उस हिसाब से आपका ये थोड़ा सा कम होगा। जैसे आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी ये कंट्रीब्यूशन जो है बढ़ता जाएगा एन पी एस में, ठीक है। जितना छत्तीस सौ अठानवे रुपये आपका कट रहा है उतना ही गवर्नमेंट, ठीक है, इतना ही गवर्नमेंट जो है आपके अकाउंट में, एन पी एस अकाउंट में सबमिट करेगी, ठीक है, डिपॉजिट करेगी। यानी कि आपका करीब ये सैंतीस सौ करीब चौहत्तर सौ रुपये आसपास आपका, पचहत्तर सौ रुपये के आसपास आपका हो जाएगा पर मंथ। ये भी बढ़ता रहेगा जैसे आपकी सैलरी बढ़ती रहेगी। उसके बाद देखते हैं ग्रुप इंश्योरेंस, ठीक है, ये तीस रुपये का है, इसमें कुछ नहीं है, ये जून के महीने में लगा है, हमेशा नहीं लगता है। अब देखते हैं डिडक्शन कितना हो गया। डिडक्शन ये दोनों डिडक्शन जोड़कर ये इतना हो गया हमारा सैंतीस सौ अट्ठाईस रुपये डिडक्शन हो गया, मतलब कि तिरपन हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये में से सैंतीस सौ अट्ठाईस रुपये माइनस करेंगे तो हमारे नेट पे हो गई उनचास हज़ार पाँच सौ उनचास जो हमें कैश मिलेगा। इसके बाद भी हमारा डिडक्शन हुआ है, लेकिन ये जो डिडक्शन हुआ है बताऊंगा, कैश हमें मिलेगी उनचास हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये, पर हर महीने कुछ ना कुछ या किसी महीने, ठीक है ना, थोड़ा किसी चीज़ का डिडक्शन हो जाता है। इसमें डिडक्शन क्या है, डी पी डब्ल्यू एस। ये D P W D S क्या है, ये हमारा Delhi police welfare service. Delhi police welfare के लिए जो भी दिल्ली पुलिस कुछ सेंटर लगाती है, योगा दिवस लगाती है, इस तरह से पब्लिक को जागरूक करती है, उनके लिए वेलफेयर सर्विस के ढाई सौ रुपये हमारे इसी मंथ कटे हैं, हर मंथ नहीं कटते हैं, ठीक है। उसके बाद देखते हैं मर्चरी फंड। मर्चरी फंड भी जो है जून के महीने में कटा है, इसके बाद नहीं कटता है, ठीक है। तो इस महीने जो आपकी सैलरी आई है उनचास हज़ार दो सौ चौबीस रुपये सैलरी आई है, करीब मान सकते हैं पचास हज़ार रुपये।
ठीक है, पचास हज़ार रुपये। तो एक मिडिल फैमिली के लिए, ठीक है, पचास हज़ार रुपये बहुत होता है कैश, ठीक है। डिडक्शन आपका पहले हो चुका है, कैश जो आपको पचास हज़ार रुपये मिलेगी और पचास हज़ार रुपये जो है आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी, ठीक है। इसमें हम देखेंगे कि ट्रेनिंग के दौरान, ट्रेनिंग के दौरान आपको इसमें से पचास हज़ार में से करीब ये जो हमारा हाउस रेंट अलाउंस है चौहत्तर सौ बावन रुपये, ये हमें कम करना होगा, ठीक है। तो ट्रेनिंग के दौरान हमें मिलेगी करीब तैंतालीस हज़ार रुपये जो सैलरी हमें इन हैंड मिलेगी, तैंतालीस हज़ार रुपये मिलेगा। ये भी इसको मान नहीं कर सकते कि हमें चौहत्तर सौ बावन रुपये मिलेगा, नहीं मिलेगा, ये आपका इकट्ठा होगा और इकट्ठा आपको करीब दस बारह महीने का, जब भी आप एप्लीकेशन लगाएंगे ट्रेनिंग के बाद में एप्लीकेशन लगाएंगे, आपको पूरा इकट्ठा पैसा मिल जाएगा। यानी कि पूरा देखा जाए तो पूरा पचास हज़ार ही मिलेगा। अगर आप देखते हैं इन हैंड कितना मिलेगा तो आपको ट्रेनिंग के दौरान तैंतालीस हज़ार रुपये मिलेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ समझ नहीं आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।